अब इसमें क्या है कि यहां पर यह Microsoft एक्सल तो है नहीं तो WPS Office है और इसमें बॉर्डर लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा और WPS Office में सारे calculations किये गया है यहां पर समकर formula भी लगाया गया है सबसे बड़ी खासियत है कि फ्री में download हो जाता है इसको download करने के लिए आपको पाइसा नहीं देना परता है अब मल यह select करना है तो control लेकर तो select करी लेंगे उसके पाद आपको प्रेस करना है शॉटकट से border apply हो जाता है और यह बड़ा असान है देखिए ना यहां पर ख्यारों तरह border apply हो गया और यहां पर शॉटकट की different हो जाती है तो आपको यह बात समझना ही होगी कि किस तरीके से इस पर border reply करना है तो शॉटकट की क्या यूज़ करेंगे ठीक है